एकदम याद आ जाता क्योंकि हम धम्म में है, इसलिए हमको तुरंत याद आता है कि नहीं, ये तथागत बुद्ध का ध्यान है। भगवान बुद्ध ने ही सारे विश्व को ध्यान के माध्यम से जीवन को सुखी बनाने का मार्ग बताया है। बचपन में सिद्धार्थ, उनके बचपन का नाम सिद्धार्थ, सिद्धार्थ आनापान सती का ही ध्यान कर, करते थे। कहा जाता है कि वो पांच वर्ष की उम्र में आनापान सती का ध्यान एक जामुन के पेड़ के नीचे करते थे। तो आगे चलते आगे ध्यान करते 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 वो फिर बुद्ध बने हैं। तो लोग कहते हैं कि भाई ये ध्यान कौन करेंगे, बूढ़े लोग करेंगे या ज्यादा उम्र वाले करेंगे या कोई साधु संत भिक्खु लोग ही करेंगे, लेकिन ऐसा नहीं है। ध्यान सभी के लिए है, बच्चों के लिए भी है, सभी के लिए है। इससे किसी तरह का ध्यान से पतन नहीं होता, हमारा किसी तरह का नुकसान नहीं होता। ध्यान करने से हम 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 बहुत सुंदर हमारा व्यवहार होता, हमारी उन्नति होती है और हमेशा आगे बढ़ते ही बढ़ते जाता है। हमारा जीवन सुख में आगे बढ़ते ही जाता है, श्रेष्ठ होते जाता है। और जैसे तथागत बुद्ध अंतिम लक्ष्य तक पहुंचे, ज्ञान प्राप्त किए, ऐसे ध्यान करने से हम भी आगे और आगे हम बढ़ते जाते हैं और हम श्रेष्ठ होते जाते हैं। आनापान सती और मेत्ता भावना, दो ध्यान बताया गया। तो हम आनापान सती यानी सांस का आना और जाना, इसको हमको देखना है। हमारे मन में बहुत हमारा मन में बहुत सारे विचार चलते रहते हैं, जिसमें हमारा हमारा राग द्वेष मोह चलते रहते हैं। ये सारे अकुशल कर्म हैं। ये ध्यान में बाधाएं उत्पन्न करते हैं, हमको सही तरीके से ध्यान करने नहीं देते हैं। तो हम ध्यान करने से, आनापान सती ध्यान करने से हम लोग सुखी हो सकते हैं, श्रेष्ठ बन सकते हैं, और जैसे कि सिद्धार्थ बुद्ध बने हैं। ध्यान में हमको बैठने के पहले हमको उसका लाभ भी पता होना चाहिए कि हम ध्यान करते समय हमारे अंदर क्या गुण आना चाहिए, क्या होना चाहिए। आ, हमको बार बार प्रैक्टिस करना चाहिए आनापान सती का, और उसके बाद में हमको ध्यान में बैठना चाहिए। इसके अलावा जो हमारे मन के अंदर के अकुशल बातें हैं, उसको ध्यान करते समय पूरी तरह से हमको हटा देना चाहिए और हमको सिर्फ एक ही उद्देश्य होना चाहिए कि हम आज ध्यान करने, अभी हम तुरंत ध्यान करने बैठे हैं, है ना। बहुत सारे हम यदि ध्यान पता चला ध्यान करते समय हम आ, हमारे मन में ईर्ष्या है, द्वेष है, किसी तरह का नफरत है, लड़ाई झगड़ा है, जलन है, तो इस तरह हम ध्यान कर सकते क्या? नहीं कर सकते हैं। और हम श्रेष्ठ बन सकते क्या? नहीं बन सकते हैं। उच्चतम अवस्था में भी हम इस तरह से नहीं जा सकते हैं। और ये ध्यान साधना की विधि भी नहीं, यदि हम इसमें ध्यान भी लगा रहे इस तरह के मन आचरण रख के, विचार रख के, तो हम कभी भी ध्यान में सफल नहीं हो सकते हैं। हमको स्मृति के साथ देखना है कि हमारे अंदर क्या अकुशल बातें चल रही है, उसको दूर करने का प्रयास करना है। यदि हमारा मन गंदा है या बुरे विचार है तो हम हमें कभी भी ध्यान में मन नहीं लगेगा और ना सही तरीके से हमको ध्यान कर पाएंगे। इसलिए ध्यान करना है तो हमेशा कुशल बात और सकारात्मक विचार रखकर खुश रह के ही ध्यान करना चाहिए। यदि जैसे कि हम शरीर हमारा बीमार होता है तो हम क्या करते हैं कि हम डॉक्टर के पास जाते हैं, दवाई खाते हैं, और यदि हमको भूख लगती है तो हम लोग भोजन करते हैं। लेकिन यदि मन बीमार होता है तो अकुशल बातें आती है, तो उसके लिए आनापान सति बहुत जरूरी है। आनापान सति से हमको हमारा मन एकाग्र होता है, हमारे अंदर की अकुशल बा, बातें धीरे धीरे दूर होते जाते हैं और हम मन शांत करते हैं और बहुत अच्छे से हम फिर ध्यान करने में हमारा मन लगता है। आनापान सति से हमारी स्मरण शक्ति बढ़ती है। आनापान सति से आ, कहते हैं कोई कोई की कुछ बीमारी भी होती, मानसिक बीमारी बोलिए या शारीरिक बीमारी, तो हमारा मन यदि अच्छा रहेगा तो इस तरह का भी हम निरोगी हो सकते हैं। मन शुद्ध होता है, मन पवित्र होता है और हम श्रेष्ठ विचारधारा में श्रेष्ठ जीवन जीने की कोशिश करते हैं। यदि हमारा ध्यान बहुत अच्छा रहा, आनापान सति का ध्यान बहुत अच्छा रहा और हम इससे आनापान सति ध्यान करने से हमारा मतलब अकुशल का जो बातें हैं वो भी धीरे धीरे खत्म होती हैं। इससे हमारा जीवन बहुत सुखमय होता है, है ना। भगवान बुद्ध निरंतर ध्यान करते थे। जब वो गए ध्यान मतलब जंगल में गए तो कहते हैं कि तीन तीन महीना कंटिन्यू वो आनापान सती का ध्यान करते थे, बहुत प्रैक्टिस करते थे तथागत बुद्ध। और जब उन्होंने उन्होंने बोधि वृक्ष के नीचे भी ध्यान किए तो उन्होंने आनापान सती ही ध्यान किया। उसके बाद में वो समाधि में गए और फिर विपश्यना में गए और इस तरह से उनको ज्ञान प्राप्त हुआ। तथागत बुद्ध आनापान सती को नाम भी दिए हैं कि आनापान सती वो हमारे अंदर विकास लाते, वो शांति लाती लाते हैं। उसके उसका नाम दिया है उन्होंने आर्य विहार।
ब्रह्म विहार, तथागत विहार, इस तरह के उन्होंने नाम दिए हैं ये आनापान सती का, जिससे हम हमारा जो मन के बुरे विचार है उसको हम बार बार प्रैक्टिस करने से हम हटा सकते हैं। हमारे अंदर के ईर्ष्या, जलन, अकुशल बातें, ये सारा चीज हटा के हम हमारे मन को शुद्ध कर सकते हैं, हमारे मन को पवित्र कर सकते हैं। और आनापान सती सुख देने वाला मार्ग है, ध्यान है, सुख दे पणित देने वाला ध्यान है और हमको शांत करने वाला ध्यान है, हमारा हमारे को कुशलता में पहुँचाने वाला ध्यान है। इसमें भी तथागत ने एक बहुत अच्छा उदाहरण दिया है कि जैसे हम कहीं जा रहे हैं, बहुत गर्मी का मौसम है, हम जा रहे हैं तो बहुत ज्यादा धूल डस्ट, एकदम पसीना पसीना हो रहे हैं और बहुत ज्यादा धूल धूल डस्ट हवा के साथ उड़ रही है, लेकिन तब अचानक बारिश आ जाती है, तो वो बारिश से जो जो धूल डस्ट जम जाती है तो हमारा मन कितना शांत हो जाता है, कितना जिस तरह वो धूल नीचे बैठ जाती है, वैसे ही आनापान सती से हमारा मन, हमारे अंदर की अकुशल बातें खत्म होके हमारा मन शांत चित्त रहता है और हम बहुत अच्छे से उस पवित्र कर सकते हैं, हमारे मन को उच्चतम अवस्था में ले जा सकते हैं। तथागत बुद्ध बोले बोले हैं कि आनापान सती एकांतवास में करना चाहिए, मतलब जंगल में करिए या किसी पेड़ के नीचे करिए या फिर जहाँ शांत वातावरण हो, एक रूम में हम अपने आप को बंद कर सकते हैं और फिर वहाँ पे हम लोग बहुत अच्छे से पालथी मारकर, जिन पालथी मार के आराम से कुशन लेके पालथी मार के हम लोग बैठ सकते हैं। अगर कोई इस मतलब नीचे नहीं बैठ सकता है तो हम कुर्सी पे या पटे पर भी ऐसे बैठ के हम बहुत अच्छे हमारे कोमलता से हमारे आँख को बंद करके हम आनापान सती का ध्यान बहुत अच्छे से कर सकते हैं। और जब हम बैठते हैं, पालकी मार के बैठते हैं या चेयर पे बैठते हैं, तो हमारा कमर के ऊपर का भाग एकदम सीधा होना चाहिए, गर्दन सीधी होना चाहिए, पीठ सीधी होना चाहिए, जिससे कि हम बहुत अच्छे से आनापान सती का ध्यान कर सके, कर सकते हैं। इसमें हम स्मृति, यदि हम स्मृतिवान होकर हमको देखना पड़ेगा, देखते हैं हम आनापान सती में कि हमारा ध्यान, हमारी साँसें कैसी आ रही है, कैसी जा रही है, किस तरह से आ रही है। तो इस तरह से आनापान सती को हमने चार भागों में बांटा है, तथागत बुद्ध ने चार भागों में बांटा है। पहला स्टेप है कि सांस लीजिए छोड़िए, एक से दस तक हमको गिनती बोलना है। सेकेंड स्टेप में है कि पहले गिनती बोलना है, फिर एक से दस तक नहीं, फिर सांस लेना और छोड़ना है। थर्ड में है सामान्य गति से हमारे सांस को आते जाते हुए हमको महसूस करना है। हमको इसमें किसी भी तरह की ज़बरदस्ती नहीं करना है। और चौथे में है कि हम अपने तरह से सांस को आते जाते देखना है। इसमें हमारा सांस एकदम हल्का हो जाता है, सिंपल तरीके से आ, आते जाते हुए हमको देखना है। और हमको इसमें ये भी देखना है कि हमारे जो सांस जहाँ टच होती है केंद्र बिंदु, उसको पहचानना है। तो ज्यादातर हमको ये कहाँ महसूस होती है, हमारे नाक और ओठ के बीच में होती है, शायद कहीं हाथों में अंगूठों में भी झंझनाहट भी होती है। इस तरह से अलग-अलग किसी को महसूस होती है। तो इस तरह से हमको सांस को देखना है और इस तरह से हम आनापान सती के चार स्टेप करते हैं। अच्छा, तथागत ने इसमें बताए भी हमको बहुत अच्छे से बताया कि ध्यान करते समय हमको पाँच बाधाएँ आते हैं, निवरण आते हैं, जिसको हम निवरण निवरण कहते हैं। तो इसमें सबसे पहले तो आता है काम छंद। काम छंद आता है तो हम सोचते हैं ये तो हमारी इंद्रियों द्वारा होता है काम छंद। तो इंद्रियों के द्वारा तो कभी-कभी ऐसा लगता है कि अरे आ, मतलब आँखों को कोई चीजें बहुत अच्छी लगती है, तो ये भी हमारे ध्यान के समय का, इसीलिए कहते हैं कि ध्यान करते समय हमेशा आँखें बंद रखना चाहिए। नाक के द्वारा हमको कभी-कभी सुगंध आ जाती है ध्यान करते समय, तो ये भी बहुत आ, बहुत खतरनाक, मतलब ये बाधा है, ये दुश्मन है। हमको ये ध्यान रखना पड़ेगा कि इंद्रियों के द्वारा भी, भौतिक सुखों के द्वारा आ, हमको जिस तरह से बाधाएँ आती है, तो इसको हमको आ, दूर करना पड़ता है। तो इसको हम हम कामछंद बोलते हैं। दूसरा है भोजन के द्वारा, इसमें कामछंद में भोजन भी कभी-कभी हमको भोजन, पद प्रतिष्ठा, ये सारी भौतिक सुख की कामना जो हम करते हैं, तो ये हमारी बाधाएँ आती है और जिससे कि हम आनापान सती या ध्यान, किसी भी तरह का ध्यान नहीं कर सकते हैं। दूसरा है व्यापाद। व्यापाद यानी द्वेष। तो व्यापाद में ऐसा ही कि हम, जिसमें हमारे मन का कुछ होता नहीं है, हम चाहते कि हमारे, हम जैसा चाहते वैसा हो, और यदि हमारा वैसा नहीं होता तो हमें द्वेष आ जाता है और हम फिर क्रोध करने लगते हैं कि अरे मेरे साथ ऐसा नहीं हुआ, मेरा कहना नहीं सुना। इस तरह से हम देखते हैं कि ये इसमें भी हम, हमारे मन में विचार चलते रहते हैं, हमारे मन में उसने ऐसा ही हमको क्यों बोला, हमको हमको ऐसे ही करना चाहिए। इस तरह से हम सारी मतलब बातें मन में चलते रहती, जिसकी वजह से हम शांत नहीं बैठ सकते और हमारे मन में हमेशा नकारात्मक बात चलते रहती है। तो इसको भी तथागत बुद्ध ने बहुत अच्छी उपमा दी है, खौलते हुए पानी की, उबलते हुए पानी की उपमा दी है व्यापाद को। और कामछंद को जो रंग बिरंगी पा, पानी रहता है उसका उपमा दिए गया है। तीसरा है थिन मिथ यानी कि आलस। ये आनापान सती या ध्यान भावना ध्यान में ध्यान सराव में सबसे खतरनाक सबसे ज़्यादा मतलब परेशान करने वाली बाधा है। ये एकदम रुकी हुई अवस्था जैसी होती है है ना? ये हमको आलस्य इतना ज़्यादा हमको परेशान करता है कि हमको हमारे अंदर की एनर्जी खत्म कर देता है। हम यदि ध्यान करने बैठते हैं तो हमको नींद जैसा आता है, कभी ऐसा लगता है हमारी कमर दर्द हो रही है, कभी लगता है हमारा गर्दन दर्द हो रहा है, कभी लगता है सिर दर्द हो रहा है और हम आलसी करते रहते हैं, हमको इसमें नींद भी बहुत आती है और फिर कोई देखा कि अचानक हमको उठा देता है तो अरे तो हम सोचते नहीं हम तो ध्यान कर रहे हैं। तो इस तरह से ये आलस्य जो है ये बहुत बड़ा शत्रु है हमारे ध्यान करने में और ये हम शारीरिक तौर से भी हमको आलसी बना देता है और हमारे अंदर उत्साह भी नहीं रखता है। इसको काई की उपमा दी है, जिस तरह पानी के ऊपर काई पड़ जाती है ना तो हम उसमें स्पष्ट तरीके से अपना चेहरा नहीं देख सकते हैं, वैसा आलस्य में हम ये बाधा सबसे खतरनाक होती है। चौ, चौथा है उदुत कुचुच यानी मन की अस्वस्थता, अस्थिरता यानी इसमें हमारा यदि मन बीमार है, अस्वस्थ है, किसी तरह का अशांत रहता है, तो हम कोई भी कार्य सही ढंग से नहीं कर सकते हैं, क्योंकि हमारा मन अस्थिर रहता है। बहुत सारी बातों में हमारा मन उलझा रहता है कि ये भी काम करे, या हम लोग बहुत सारे कार्य ले लेते हैं कि हमको ये भी करना है, वो भी करना है, या किसी तरह का हम आ, बहुत सारे बिज़नेस कर लेते हैं, या किसी तरह का पद बहुत सारे ले लेते हैं, तो नहीं हमको इधर भी करना है उधर भी करना है। तो इस तरह से हमारा मन अस्थिर रहता है और जिसके वजह से हमारा मन और तन दोनों भी बीमार और अस्वस्थ महसूस करते हैं। तो हमको इस वजह से भी हम ध्यान को सही ढंग से नहीं कर पाते हैं, जिससे कि हम कोई काम भी करते तो गलत होते, सही तरह से कार्य नहीं हो पाते हैं। तो हम ये जब हम ये जानते हैं तो इसको हमको धीरे धीरे अलग करना पड़ता है और फिर हम आनापानसति या ध्यान में हमको मन लगाना पड़ता है। इसमें भी तथागत बुद्ध ने तरंग वाला पानी जो लहरें आती रहती है वैसे वाले आ, आ, पानी की उपमा दी है। इसमें भी हम लोग अपना चेहरा स्पष्ट नहीं देख सकते। तो हम इस तरह से प्रयास करना चाहिए कि ये बाधा को हटाते हुए हम चौथे बाधा को हटा हटाने का प्रयास करते तो फिर पांचवी बाधा आ जाती। पांचवी बाधा क्या है? शंका कुशंका, यानी विचिकित्सा, शंका कुशंका। तो इसमें हमारा मन क्या रहता है, अरे क्या इतने इतने सालों से हम लोग ध्यान कर रहे हैं, रोज रोज वही वही ध्यान कर रहे हैं, कुछ फायदा हुआ है, कुछ फायदा नहीं, क्या फर्क पड़ रहा है। और कभी कभी अरे ये तो इतना ध्यान करता है तब भी देखो मन में इतना बुरा है, ऐसे ही वर्ड बोलता है, वाणी से बुरा बोलता है, किसी को भी कुछ भी बोल देता है या बोल देती है, तो ये अपने में परिवर्तन नहीं ला पा रही है या हम ईर्ष्या करते हैं, तो बहुत सारी बातें मतलब तो क्या मतलब हम ध्यान करने से, तो इस तरह से शंका कुशंका आती है और हम निर्णय नहीं ले पाते हैं कि हमको सही क्या है क्या गलत है। हमेशा हमारा मन शंका से भरा रहते हैं और हम कभी भी प्रतिज्ञाबद्ध नहीं हो सकते कि नहीं हमको आज दृढ़ संकल्प करना है कि मुझे, जैसे तथागत बुद्ध ने दृढ़ संकल्प किया था कि मुझे जब तक ज्ञान की प्राप्ति नहीं हो जाती तब तक मैं यहाँ से उठूँगा नहीं। तो इस तरह से दृढ़ संकल्प करना बहुत जरूरी है, तभी हम ध्यान की ओर बहुत अच्छे से हम आगे बढ़ सकती है और शंका कुशंका बाधा से भी हम दूर हो सकती है। इसमें बुद्ध ने कीचड़ से भरा हुआ पानी, जैसे कीचड़ से भरा हुआ पानी रहता है, कीचड़ कीचड़ की उपमा दी है, जिसमें हम अपने चेहरे को स्पष्ट नहीं देख सकते हैं। और इस तरह से हमारी ये जो आनापानसति या ध्यान ध्यान की जितनी भी बाधा मतलब विधियाँ है, उसमें ध्यान करने में ये पाँच निवरण है, ये बाधा है जो हमको हमेशा परेशान करते रहती है। हम चार स्टेप जो हमको शुरू में हमने बताया कि हमको सांस लेते हैं तो पहले गिनती बोलते हैं, पहले सांस लेते हैं, छोड़ते हैं तो एक बोलते हैं, फिर एक गिनती बोलते हैं, सांस लेते हैं, छोड़ते हैं, तीसरे में हम सामान्य तरीके से सांस लेते हैं और चौथे स्टेप में हम केंद्र बिंदु, सांस जहाँ टच होती है तो हम के, केंद्र बिंदु को पहचानते हैं। अच्छा, हम कभी-कभी क्या करते हैं कि ध्यान में बैठना है तो हड़बड़ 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 करते हैं, जल्दी जल्दी, अरे नहीं हमको करना है, आधा घंटा मतलब करना ही है। कभी-कभी हम टेंशन में करते हैं तो कभी-कभी हम जल्दबाजी में करते हैं, तो इससे ना ध्यान कभी भी नहीं लगने वाला है। सही तरीके से हमको उसका जो ध्यान का लाभ मिल मिल सकता है वो नहीं मिलने मिल सकता है। हम गुस्से में नहीं ध्यान कर सकते या ध्यान करते समय हमारे मन में किसी तरह के विचार आ रहे हैं तो उसको भी हमको हटाना पड़ता है। जैसे बादल आते रहते हैं ना, उस तरह से उस उस विचारों को, बुरे विचारों को, अकुशल बातों को हमको धीरे धीरे हटाना पड़ता है। और हमको ध्यान में हमको सोचना है कि हमको अभी इस समय हम जब ध्यान कर रहे हैं, आनापानसति का ध्यान कर रहे हैं, तो मुझे सिर्फ अभी ध्यान में ही मन लगाना है, बाकी सारे दूर को हम, सारी बातों को हमको दूर करना है। इस तरह से हम अच्छे मन से खुश होकर प्रसन्न चित्त मन से हमको ध्यान में बैठना है, हमारे मन को कभी भी भटकाना नहीं है। इस तरह से शांति मन से हम लोग बहुत अच्छे से ध्यान कर सकते हैं। और ध्यान में ध्यान करने से हमारा जीवन श्रेष्ठ होगा, हम उच्चतम अवस्था में पहुँचे पहुँचेंगे। तथागत बुद्ध ने कहा कि आप भी मेरे जैसे बुद्ध बन सकते हैं, हम सब में बुद्धत्व का बीज है और बस हमको उसमें खाद पानी देना है। तो ध्यान करने से बहुत सारे फायदे होते हैं, बहुत सारे हम बहुत अच्छे से आगे बढ़ सकते हैं। हम हम देख रहे हैं हमारे धम्म, हमारे जो भंते हैं, भंते उर्गेन संरक्षित जी कितने उच्चतम अवस्था में पहुंच के हमको इतना बड़ा संग, संग दिया, तो उन्होंने यहाँ आके बुद्ध बुद्ध के धम्मों को पहचाने, ध्यान ध्यान किया और उसके बाद में हमको इतना अच्छा आ, मार्ग दिखाया, त्रिरत्न बौद्ध महासंघ हमको दिए हैं। तो ये सब ध्यान के माध्यम से होता है। हमारे बहुत अच्छे अच्छे धम्मचारी जो बैठे वो आज इस लेवल पे पहुंच गए हैं, तो वो भी सिर्फ ध्यान के माध्यम से। तो हमको जरूर ध्यान करना चाहिए। तो अभी अभी हम आना आनापान सती का ध्यान करेंगे, तो हम ध्यान के लिए आ, हम तैयार रहेंगे। तो बहुत बहुत साधुवाद, बहुत बहुत साधुवाद मैं मुझे ध्यान के लिए बोलने के लिए। जय भीम, नमो बुद्धाय।